हेलो साथियों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे साधारण ब्याज कैसे निकाला जाता है। तो आइए बिना देर किए हुए आगे बढ़ते हैं। तो आइए सबसे पहले समझते हैं साधारण ब्याज का जो सूत्र होता है, जो फार्मूला होता है, यानी जो simple interest का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है। तो साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे दर गुणे समय बटा सौ। मूलधन वो धन होता है जो हम लेते हैं या किसी को पैसा देते हैं, यानी जितना पैसा हम किसी को देते हैं या उससे उतना पैसा लेते हैं वो उसका मूलधन हो जाता है। दर हो गया किस रेट पर ले रहे हैं, यानी रेट तो पिछले वीडियो में हमने बताया था कि रेट का मतलब है कि सौ रुपये पर कितना रुपया एक्स्ट्रा आप लेंगे, यानी कि सौ रुपये अगर कोई उधार लेता है तो कै रुपया आप जो है उससे लेंगे, यानी कि पाँच परसेंट तो हो गया सौ में पाँच, सौ रुपये लेंगे तो पाँच रुपये एक्स्ट्रा, यानी कि एक सौ पाँच रुपया देना पड़ेगा। समय कितने समय के लिए वो ले रहा है, तो इसी फार्मूले का यूज़ करके जो है हम अपना ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आइए सबसे पहले पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि पाँच हज़ार रुपये का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से चार वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात करें। तो ये क्वेश्चन इसी प्रकार का होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें देखेंगे मूलधन कितना है। तो मूलधन यानी कि प्रिंसिपल, यानी इसको हम पी से भी डिनोट कर सकते हैं। पी कितना है, पाँच हज़ार रुपये। उसका रेट कितना है, यानी कि दर कितनी है, रेट कितना है, रेट है दस परसेंट वार्षिक, यानी एक साल में दस परसेंट। और समय कितना है, समय है चार वर्ष, समय है चार वर्ष। हमको ध्यान रखना है कि जो समय होगा वो हमेशा वर्ष में ही रहेगा। अगर वर्ष में नहीं है तो हमको उसको वर्ष में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम वही फार्मूला अप्लाई करेंगे। कौन सा फार्मूला, कि साधारण ब्याज, साधारण ब्याज बराबर मूलधन, शॉर्ट में लिख रहे हैं मूलधन दर, दा से दर, समय बटा सौ, ठीक है। मूलधन की जगह पे पाँच हज़ार, दर की जगह पे दस, समय की जगह पर चार और बटे सौ, बस रख देंगे। इसके जी दो जीरो से इसका दो जीरो कट गया और यहाँ पर आ गया पचास गुणे दस गुणे चार, ठीक है। तो पचास दहम्मा पाँच सौ, पाँच सौ को चार से गुणा कर देंगे तो दो हज़ार रुपये हो गया। यानी हमारा जो साधारण ब्याज निकल के आया वो कितना निकल के आया, दो हज़ार रुपये निकल के आया। साधारण ब्याज को हम इंग्लिश में simple interest भी कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो साधारण ब्याज निकल के आया वो दो हज़ार रुपये निकल के आया। हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन हज़ार रुपये का दो वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए तथा मिश्र धन भी बताइए। तो सबसे पहले साधारण ब्याज पूछ रहा है तो सबसे पहले क्या करेंगे, वही फार्मूला अपना अप्लाई करेंगे कि साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। ठीक है, मूलधन की जगह पे कितना करेंगे, कितना रुपये लिखा मूलधन, तीन हज़ार रुपये का ना, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन हज़ार रुपये। दर कितना है, चार परसेंट वार्षिक। समय कितना है, दो वर्ष का, समय की जगह दो लिख देंगे बटा सौ, ये इससे कट गया और नीचे आ गया वन तो छोड़ देंगे, तीस गुणे चार गुणे दो, तो कितना हो जाएगा ये, यहाँ पर साधारण ब्याज आ गया दो सौ चालीस रुपये। कितना आ गया, दो सौ चालीस रुपये। अब इस क्वेश्चन में अभी एक और चीज़ पूछ रहा है कि इसका मिश्रधन बताइए, यानी कि तीन हज़ार रुपया लिया था, दो सौ चालीस उसका ब्याज हो गया, तो अब उसको कितना वापस करना पड़ेगा, तो इसके लिए हमको लिखना पड़ेगा मिश्रधन। ठीक है, यानी जो अमाउंट हमको वापस करना है या हमने बैंक में जमा किया था, हमको कुल मिला के कितना मिलेगा, तो मिश्रधन बराबर होता है मूलधन धन ब्याज, यानी साधारण ब्याज। तीन हज़ार ब्याज है कितना, दो सौ चालीस, तो पूरा पैसा हो गया तीन हज़ार दो सौ चालीस। तो यहाँ पर मिश्रधन निकल के आया तीन हज़ार दो सौ चालीस, यानी टोटल तीन हज़ार रुपये मूलधन, दो सौ चालीस ब्याज, और पूरा पैसा हमको कितना जो है, अगर किसी से तीन हज़ार रुपया किसी ने लिया है, तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपया वापस करना पड़ेगा, या हमने बैंक में जमा किया तो हमको इतना रुपया मिलेगा इस रेट के हिसाब से। ठीक है, तो अगर किसी सवाल में मिश्रधन भी निकालने का आएगा तो हम इस तरह निकालेंगे। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ कि दो हज़ार रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से एक सही एक बटा दो वर्ष का मिश्र धन ज्ञात करें। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं कि मूलधन कितना है, मूलधन कितना है दो हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, और दर कितना है, दर है पाँच परसेंट वार्षिक। समय कितना है, समय है एक सही एक बटा दो वर्ष। तो इसको हम क्या करेंगे, विषम भिन्न बना लेंगे, दो एक कम दो एक तीन बटा दो, तीन बटा दो वर्ष। ठीक है, इस फार्मूले पे हम अप्लाई करेंगे। मूलधन हमारा दो हज़ार रुपये है, मूलधन की जगह पे दो हज़ार, दर हमारा है पाँच परसेंट वार्षिक और समय जो हमारा है तीन बटा दो वर्ष, तो तीन ऊपर लिखेंगे, दो नीचे लिखेंगे इस तरह के। और नीचे हंड्रेड भी होता है तो हंड्रेड भी लिख देंगे और इन दोनों के बीच में इंटू इसे लगा देंगे। ठीक है, तो यहाँ से दोनों जीरो कट गया, ये ऊपर आ गया बीस और ये पाँच तीन पंद्रह हो गया बटा दो, एक कम दो, ये हो गया दस, तो ये हो गया पूरा एक सौ पचास रुपये। जो साधारण ब्याज आया वो कितना आया, एक सौ पचास रुपये साधारण ब्याज आ गया। लेकिन अभी क्वेश्चन यहाँ पे ख़त्म नहीं हुआ, उसने पूछा है कि एक से एक बटा दो वर्ष का मिश्र धन ज्ञात कीजिए। तो मिश्र धन कैसे ज्ञात करेंगे? मिश्र धन का हमारा फार्मूला हम जानते हैं कि मिश्र धन बराबर मूलधन धन ब्याज। तो मूलधन हमारा है दो हज़ार रुपये और ब्याज हमारा आया है, ब्याज हमारा आया था एक सौ पचास रुपये। जोड़ देंगे दो हज़ार एक सौ पचास रुपये हमारा मिश्र धन हो गया, यानी इतना रुपया हमको मिश्र धन यानी जिसमें कि ब्याज और मूलधन दोनों जमा है, इतने समय के बाद जो दो हज़ार रुपया था वो दो हज़ार एक सौ पचास रुपया हो जाएगा। ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन नंबर चार है कि बारह हज़ार रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तिहत्तर दिनों का साधारण ब्याज ज्ञात करो। तो क्या दिया है, मूलधन कितना दिया है बारह हज़ार रुपये, दर इसका कितना है पाँच परसेंट, सम, समय कितना है तिहत्तर दिन। अब दिन में लिखा है, इसको हमको वर्ष में बनाना पड़ेगा। इसको हम पहले क्वेश्चन में हमने बताया था कि जब समय होगा वो वर्ष में रहेगा, तो दिन को अगर वर्ष में बनाना है तो क्या करेंगे, तिहत्तर को तीन सौ पैंसठ से भाग कर देंगे। अब ये हमारा वर्ष बन गया, यानी तिहत्तर दिन अगर वर्ष में कन्वर्ट करेंगे तो तिहत्तर बटा तीन सौ पैंसठ हो जाएगा, इतना वर्ष बोलेंगे। फिर वही फार्मूला अप्लाई करेंगे, कौन सा, मूलधन, फिर वही फार्मूला अप्लाई करेंगे, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। ठीक है, सॉल्व करेंगे। मूलधन है बारह हज़ार, दर है कितना पाँच परसेंट, समय है तिहत्तर ऊपर रहेगा और तीन सौ पैंसठ नीचे रहेगा, गुणे सौ।
काट देंगे तो तिहत्तर एकम तिहत्तर, तिहत्तर पंचे तीन सौ पैंसठ, ठीक है, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, ये दोनों जो है इन दोनों से कट गया, आंसर आ गया एक सौ बीस। यानी जो साधारण ब्याज निकल के आया वो कितना आया, एक सौ बीस रुपये। तिहत्तर दिनों का जो साधारण ब्याज निकल के आएगा वो एक सौ बीस रुपये। पांचवा क्वेश्चन है कि बीस हज़ार रुपये का बारह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से छः माह का साधारण ब्याज ज्ञात करो। तो वही चीज़ फिर से, मूलधन बराबर बीस हज़ार रुपये, दर बारह परसेंट और समय छः माह, समय छः माह। अब माह को हमको वर्ष में बनाना है क्योंकि समय हमारा वर्ष में होना चाहिए। तो किसी माह है उसको समय वर्ष में बनाना है तो छः बटे एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह, तो बारह से भाग कर देंगे, इतना हो जाएगा वो क्या, वर्ष, छः बटा बारह वर्ष। हम चाहे तो काट भी सकते हैं यहाँ पर इसको, छः कम छः, छः दूनी बारह, एक बटा दो वर्ष। और फिर इसी को उसी फार्मूले में रख देंगे। कौन से फार्मूले में, साधारण ब्याज के फार्मूले, ठीक है। तो मूलधन है बीस हज़ार, दर है बारह परसेंट, समय है एक बटा दो और नीचे हंड्रेड होता ही है। इन दोनों जीरो से ये दोनों जीरो कट गया, दो एक कम दो, दो छक बारह, ठीक है। बचा हमारे पास क्या बचा, दो सौ और इधर छः, तो कितना हो जाएगा बारह सौ। तो इस तरह का सवाल इस, इस तरह लगाएंगे तो इसका आंसर आया बारह सौ रुपये। हम केवल ये देखेंगे समय हमारा जो है वो वर्ष में होना चाहिए, अगर वर्ष में नहीं है तो हम उसको वर्ष में बना लेंगे, ठीक है। तो आशा करते हैं कि साधारण ब्याज से संबंधित जितने भी क्वेश्चन थे वो आपके समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम देखेंगे कि अगर हमको दर नहीं मालूम है या समय नहीं मालूम है या वो धन यानी मूलधन नहीं मालूम है तो उसको कैसे निकाला जाता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।